भारत में सबसे पहली ट्रेन कहां चली थी? Option है A. मुंबाई, B. दिल्ली, C. कोलकाता, D. जैपूर सही उत्तर है Option A. मुंबाई भारतिय रेल दिवस कब मनाया जाता है? Option है A. 16 अप्रेल, B. 8 मार्च, C. 10 अप्रेल, D. 7 अप्रेल सही उत्तर है Option A. 16 अप्रेल भारत का सबसे लंबा रेल्वे प्लेटफॉर्म कौन सा है? Option है A. गोरकपुर जंक्षन, B. हाइदराबाद जंक्षन, C. नई दिल्ली, D. इन्वे से कोई नहीं सही उत्तर है Option A. गोरकपुर जंक्षन भारतिय रेल का राष्ट्रिय करण कब हुआ था? Option है A. 1950, B. 1898, C. 1955, D. 1960 सही उत्तर है Option A. 1950 रेल इंजिन के आविशकारक कौन है? Option है A. जॉर्ज और्वल, B. अब्दुल गफफार खान, C. जॉर्ज स्टीफेंसन, D. अन्य सही उत्तर है Option C. जॉर्ज स्टीफेंसन भारत में पहली बार मेट्रो रेल सेवा किस नगर में आरंब की गई थी? Option है A. कोलकाता, B. गोरकपूर, C. दिल्ली, D. मुंबई सही उत्तर है Option A. कोलकाता भारत में सबसे तेज चलने वाली रेल कौन C है? Option है A. शताब्दी एक्सप्रेस, B. विवेक एक्सप्रेस, C. थार एक्सप्रेस, D. लाइफ लाइन एक्सप्रेस सही उत्तर है Option A. शताब्दी एक्सप्रेस भारत के प्रथम रेल मंत्री कौन थे? Option है A. जौन मत्हाई, B. ममता बैनरजी, C. आसफ अली, D. लाल बहादुर शास्त्री सही उत्तर है Option C. आसफ अली भारत में प्रथम बिजली चालेट ट्रेन का क्या नाम था? Option है A. डैककन क्वीन, B. ब्लेक ब्यूटी, C. गतिमान एक्सप्रेस, D. विवेक एक्सप्रेस सही उत्तर है Option A. डैककन क्वीन भारत में सर्व प्रथम चलाई गई ट्रेन का क्या नाम था? Option है A. गतिमान एक्सप्रेस B. विवेक एक्सप्रेस C. ब्लैक ब्यूटी D. समझोता एक्सप्रेस सही उत्तर है Option C. ब्लैक ब्यूटी